Hare Krishna. हमारे शास्त्रों से हमें ज्ञात होता है कि श्री कृष्ण मधुर उत्सव रास नृत्य का ही एक अन्य स्वरूप है, जिसमें भगवान श्री कृष्ण vrindavan में यमुना के तट पर पूर्णिमा की रात में गोपियों संग नृत्य करते हैं। ऐसे विभिन्न उत्सव हैं जिनमें भगवान श्री कृष्ण की रास लीला मनाई जाती है और ये मधुर उत्सव उन्हीं में से एक है। इस दिन श्री श्री राधा और कृष्ण की फूलों से अर्चना की जाती है और उन्हें गोपियों से घिरे रास मंडप में रखते हैं। वैदिक शास्त्रों से हमें ये जानकारी मिलती है कि जब एक नायक कई नायिकाओं के साथ नृत्य का मंचन करता है तो ऐसे समूह नृत्य को रास नृत्य कहते हैं। गोपियां भगवान कृष्ण को पति रूप में चाहती थीं, परंतु सभी से विवाह करना संभव नहीं था और इसलिए भगवान कृष्ण और गोपियों के बीच इस स्वाभाविक प्रवृत्ति को परकीया रस कहा जाता है। ये रस गोलोक vrindavan में नित्य रूप से उपस्थित है, परंतु इस भौतिक जगत में ये संभव नहीं है। भौतिक जगत में इस रस को घृणित माना जाता है। वहीं दूसरी ओर आध्यात्मिक जगत में ये भगवान के साथ सर्वोच्च संबंध है, क्योंकि वास्तव में कृष्ण सभी के पति या पालक हैं और वे ही सर्वोच्च भोक्ता भी हैं। भगवान के साथ वैसे तो कई और संबंध हो सकते हैं, जैसे दास्य, साख्य, वात्सल्य, माधुर्य, परंतु इन सभी में परकीया रस को सर्वोच्च माना जाता है। ये भौतिक जगत आध्यात्मिक जगत का प्रतिबिंब स्वरूप है। जैसे किसी जलाशय के किनारे लगे वृक्ष का प्रतिबिंब उस जल में दिखाई देता है और सबसे ऊपर की शाखा प्रतिबिंब में सबसे नीचे दिखाई देती है, उसी प्रकार सर्वोच्च परकीया रस इस भौतिक जगत में सबसे घृणित माना जाता है। इसलिए जब साधारण लोग भगवान कृष्ण और गोपियों के बीच रास नृत्य का अनुकरण करते हैं तो उसके मध्य इस उपभोग को दिव्य परकीय रस का भद्दा प्रतिबिंब मात्र कहा जा सकता है। इस भौतिक जगत में उस सर्वोच्च रस के आस्वादन की कोई संभावना ही नहीं है। श्रीमद् भागवतम में परकीय रस का स्वप्न या कल्पना में भी अनुकरण न करने की चेतावनी दी गई है। श्रीमद् भागवतम में इसके लिए भगवान अपि शब्द का प्रयोग करते हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि यद्यपि कृष्ण ही पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है, इसलिए षड ऐश्वर्य से पूर्ण होने के कारण वे किसी भी वस्तु की इच्छा नहीं करते। तथापि उन्होंने गोपियों के साथ नृत्य किया। भगवान अपि शब्द का एक और अर्थ है कि ये रास नृत्य साधारण युवक युवतियों के नृत्य जैसा नहीं है। श्रीमद् भागवतम के अनुसार एक और महत्वपूर्ण शब्द है योगा मायम उपाश्रितः, अर्थात ये रास नृत्य योगा माया की अध्यक्षता में हुआ, ना कि महामाया के। इस भौतिक जगत के युवक और युवतियों के बीच नृत्य को महामाया के अंतर्गत कहा गया है। योगा माया और महामाया के मध्य भिन्नता को श्री चैतन्य चरितामृत में स्वर्ण और लोहा, सोने और लोहे के उदाहरण द्वारा वर्णित किया गया है। वैसे तो दोनों ही धातु है, परंतु दोनों में भिन्नता स्पष्ट है। वैसे ही भगवान कृष्ण का गोपियों के साथ रास नृत्य और साधारण युवक युवतियों के बीच मिलना जुलना देखने में एक समान प्रतीत होता है, परंतु दोनों में बहुत अंतर है। ये अंतर महान वैष्णवों द्वारा प्रशंसनीय है, क्योंकि वे भगवान श्री कृष्ण के प्रेम और साधारण काम संबंधों के मध्य अंतर को समझते हैं।
मधुर उत्सव के दिन ब्रज में भगवान के सभी विग्रहों को बहुत ही सुंदर ढंग से सजाया जाता है। नृत्य नाटिकाओं से कृष्ण लीला का मंचन किया जाता है। तो आइए हम सब भी इस पावन अवसर पर भगवान की इस मधुर लीला का आस्वादन करें व उनके ऐसे ही अमृतमय दिव्य लीलाओं का श्रवण कर सर्वोच्च भक्ति रस अर्थात उनके असीम अनुग्रह को प्राप्त करने का प्रयास करें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.